नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है विमल सिंह, Balaji Study Adda में आपका स्वागत है। पर्यावरण और हिंदी के प्रैक्टिस सेट हम आपको करा रहे हैं। तो जस्ट इससे पहले हमने पर्यावरण पोर्शन का सेट नंबर नाइन जो है वो देखा था, जो कि आपको साइड में आई बटन में पिछला वीडियो मिल जाएगा। आज हम देखेंगे हिंदी के कुल तीस प्रश्न और ये आपके जो है पर्यावरण के जिस प्रकार से सेट नंबर नौ था उसी प्रकार हिंदी का भी हमारा सेट नंबर नौ ही होगा। तो चलिए शुरू करते हैं प्रश्न नंबर इकतीस से। प्रश्न कह रहा है आपका कि भाषा सर्वोत्तम साधन है, विचारों तथा भावों के संक्रमण का है, संकलन का है, आदान प्रदान का है या सभी का है। अब देखिए कुछ ऑप्शन आपको यहाँ पर कंफ्यूज कर सकते हैं, जैसे कि आपका पहला वाला संक्रमण का, पर ऐसा नहीं है। भाषा सर्वोत्तम साधन है, विचार और भाव के संकलन का तो होता ही है, आदान प्रदान का होता ही है। जब दो ऑप्शन सही है तो संक्रमण भी आपका होगा। कभी कभार क्या होता है समझ में नहीं आता है तो अन्य ऑप्शन को देख लीजिए, तो आपका ये सभी चौथा वाला आपका ऑप्शन जो है वो बिल्कुल सही हो जाएगा। बत्तीस प्रश्न कह रहा है यदि बालक अक्षरों एवं शब्दों के सही आकार, क्रम तथा अक्षरों और शब्दों के बीच की दूरी से सही अंतर को समझने की योग्यता का विकास करता है तो बालकों को कौन सी दक्षता का प्रशिक्षण देना चाहिए। सीटेट में इस टाइप के प्रश्न आते हैं, बताना है आपको कि कौन सा सही होगा। पहला ऑप्शन कह रहा है कि सुनने संबंधी दक्षता का प्रशिक्षण, दूसरा कह रहा है बोलने संबंधी दक्षता का प्रशिक्षण, तीसरा कह रहा है लिखने संबंधी दक्षता का प्रशिक्षण और चौथा कह रहा है व्यवहारिक व्याकरण का प्रशिक्षण। तो इन चार में से कौन सा सही होगा, बात करते हैं आंसर की। तो आपका ऑप्शन नंबर तीसरा यानी कि लिखने संबंधी दक्षता का प्रशिक्षण जो है वो सही हो जाएगा। तो आपका ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा। थर्टी थ्री प्रश्न, झांसी की रानी के रचनाकार कौन है? अच्छा प्रश्न है। वृंदावन लाल वर्मा, सुभद्रा कुमारी चौहान, जयशंकर प्रसाद या महादेवी वर्मा। बताना है आपको ऑप्शन वन टू थ्री फोर में से कौन सा सही होगा। तो ऑप्शन वन टू थ्री फोर में से बात करते हैं आंसर की कौन सा जो है वो सही होगा। तो आपका पहला ऑप्शन यहाँ पर वृंदावन लाल शर्मा, सॉरी वर्मा, ये जो है वो बिल्कुल सही हो जाएगा। झांसी की रानी के रचनाकार यदि आपसे पूछा जाए, और ये यदि ये भी पूछ लिया जाता है कि ये इसकी जो विधा है वो क्या है, तो ये आपका एक उपन्यास है झांसी की रानी। क्या है ये? एक उपन्यास है। और भाषा कौन सी है इसकी, इस उपन्यास की? तो हिंदी भाषा है। इसकी प्रकाशन तिथि क्या थी? तो 1946 जो है इसकी प्रकाशन तिथि थी। 34 प्रश्न कह रहा है यामा के रचयिता जो हैं वो हैं सुमित्रानंदन पंत हैं, सुभद्रा कुमारी चौहान हैं, महादेवी वर्मा है या मीराबाई है। अच्छा प्रश्न है, चार ऑप्शन है, बताना है आपको कौन सा जो है वो सही होगा।
बात करते हैं आंसर की, और ये आपको एकदम रटी होनी चाहिए, मोस्ट इंपॉर्टेंट रचना है, क्योंकि मैंने आपको ट्रिक वाइज बताई है सारी रचनाएं। यदि आपने नहीं देखी हैं, यूट्यूब पर Balaji Study Adda रचनाएं नाम से सर्च करेंगे, पूरी प्लेलिस्ट आपको एक मिल जाएगी। सभी रचनाओं को याद करने की एक से एक बेहतरीन ट्रिक आपको मिल जाएंगी। बात करते हैं आंसर की, तो आपका ऑप्शन नंबर तीसरा महादेवी वर्मा जो है वो बिल्कुल सही हो जाएगा। यामा के रचयिता महादेवी वर्मा हैं। 35 प्रश्न कह रहा है निम्नलिखित में से किस शब्द में यण संधि है, ये आपको बताना है। संशय में है, सूर्योदय में है, अत्याचार में है या राकेश में है। तो इन चार ऑप्शन में बताना है आपको कौन सा जो है वो सही होगा। यण संधि पूछा गया है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, आंसर की बात करेंगे, फिर उसके संधि विच्छेद की बात करेंगे। तो चार ऑप्शन में आपका कौन सा सही होगा, आपका तीसरा वाला ऑप्शन अत्याचार आपका बिल्कुल जो है वो सही हो जाएगा। देखिए सबसे पहले हम क्या कहेंगे, संधि विच्छेद क्या होगा, तो अत्याचार का संधि विच्छेद क्या होगा, आप कहेंगे अति प्लस आचार, इस प्रकार से जो है वो अलग-अलग होगा। क्या होगा, अति प्लस आचार जो है वो संधि विच्छेद होगा। अब यहाँ पर जो अति है इसमें आप देख रहे हैं छोटी ई आ रही है, और जो आचार है इसमें देखिए बड़ा आ आ रहा है, और ये दोनों मिलकर क्या बना रहे हैं, तो आपका या और बड़ा आ, इस टाइप से आप कहेंगे ये जो है वो बना रहे हैं या और बड़ा आ। तो ये आपका कौन सी संधि में होता है, यण संधि में सूत्र ये सारे होते हैं। तो यहाँ पर आपका अत्याचार जो है वो सही हो जाएगा। 36 प्रश्न देखते हैं, सत्यार्थी का संधि विच्छेद होगा। चार ऑप्शन है, बताना है, छांटना है आपको कौन सा सही होगा। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, सत्यार्थी का कि किस प्रकार से आंसर होगा, तो आपका सत्य प्लस अर्थी, कौन सा वाला ऑप्शन, दूसरा वाला आपका ऑप्शन सत्य प्लस अर्थी, ये वाला जो है वो बिल्कुल सही हो जाएगा। और कौन सा यहाँ पर रूल लगेगा, तो देखिए सत्य जो है लास्ट में आ आ रहा है, छोटा आ आ रहा है, और अर्थी में भी आपका आ आ रहा है। आ छोटा और छोटा मिलकर क्या बना रहे हैं, तो आप कहेंगे बड़ा आ बना रहे हैं, सत्यार्थी आपका बन रहा है। और ये किसमें होता है, यदि आपसे यहाँ पर संधि पूछ ली गई होती तो आप कहते दीर्घ संधि यहाँ पर जो है वो होगा। अगला प्रश्न देखते हैं। वीडियो पसंद आ रहा हो सभी लोग वीडियो को लाइक भी अवश्य कर दीजिएगा, ताकि इसी प्रकार आगे भी अच्छे से अच्छी चीजें हम आपको प्रोवाइड कराते रहें। प्रश्न देखते हैं हमारा अगला 37, युधिष्ठिर में आपको समास बताना है। द्वंद्व समास होगा, बहुव्रीहि समास होगा, द्विगु समास होगा या तत्पुरुष समास होगा। इस प्रकार से चार ऑप्शन है, बताना है आपको कि युधिष्ठिर में समास कौन सा होगा। तो बात कर लेते हैं, चलिए आंसर की। ऑप्शन 1 2 3 4 में से कौन सा सही होगा, तो बिल्कुल आपका दूसरा वाला आपका ऑप्शन बहुव्रीहि समास जो है वो बिल्कुल सही हो जाएगा। और युधिष्ठिर का आप समास विग्रह करेंगे तो क्या कहेंगे, युद्ध में स्थिर रहने वाला इस टाइप से हम जब तीसरों या तीसरा जो कोई पद, अन्य पद कह सकते हैं प्रधान होता है, वहां पर ही आप देखते हैं बहुव्रीहि समास। यहाँ पर आपका बहुव्रीहि समास जो है वो हो जाएगा। और युद्ध में स्थिर रहने वाला कहते किसको हैं? तो ज्येष्ठ पांडवों को जो है वो कहते हैं। तो यहाँ पर आपका दूसरा ऑप्शन हो जाएगा। थर्टी एट प्रश्न देखते हैं, अजात शत्रु में समास आपको जो है वो बताना है। तत्पुरुष समास होगा, द्वंद्व समास होगा, द्विगु समास होगा, बहुव्रीहि समास होगा। इस प्रकार से चार ऑप्शन है, बताना है आपको अजात शत्रु में कौन सा समास होगा। तो अजात शत्रु काफी बार बोलते भी हम नॉर्मल भाषा में क्या कि जिसके किसी शत्रु ने अब तक जन्म ना लिया हो, और यहाँ पर हम किसी व्यक्ति को ही संबोधित करते हुए बोलते हैं, यानी कि कोई तीसरा या अन्य पद प्रदान आप कह सकते हैं होता है। तो यहाँ पर इन चारों ऑप्शन में कौन सा सही होगा? आप कहेंगे बहुप्रिय समास आपका बिल्कुल जो है वो सही हो जाएगा। थर्टी नाइन प्रश्न कह रहा है कि अंत का पर्यायवाची क्या होगा? फल होगा, फासला होगा, अवसान होगा या दाड़िम होगा। चार ऑप्शन है, बताना है आपको कौन सा यहाँ पर सही जो है वो पर्यायवाची होगा। तो बात करते हैं आंसर की कौन सा इसमें सही होगा। तो आपका तीसरा वाला ऑप्शन अवसान जो है वो बिल्कुल सही हो जाएगा। अंत के पर्यायवाची और कौन-कौन से होते हैं? आपका समाप्ति होता है, अवसान तो होता ही है, इति भी होता है, इतिश्री भी होता है, समापन भी होता है। इस टाइप से पर्यायवाची अलग-अलग होते हैं। चालीस प्रश्न कह रहा है व्यग्र का पर्यायवाची क्या होगा? चार ऑप्शन है, सुधीर होगा, गंभीर होगा, अधीर होगा या उज्बक होगा। बहुत ही बेहतरीन प्रश्न है आपका, बताना है आपको व्यग्र का पर्यायवाची। तो ऑप्शन वन टू थ्री फोर में से कौन सा जो है वो सही होगा। बात करते हैं आंसर की, तो आपका आंसर जो है वो तीसरा वाला ऑप्शन अधीर जो है वो बिल्कुल सही हो जाएगा। और कौन-कौन से पर्यायवाची होते हैं व्यग्र के? तो बेकरार भी होता है, आतुर भी होता है, उतावला भी होता है, इसी का धैर्यहीन भी होता है पर्यायवाची व्यग्र का। तो कुछ ऐसे भी पर्यायवाची अलग से याद रखिए, कोई जरूरी नहीं यही आपको ऑप्शन में देखने को मिले, कोई और भी पूछा जा सकता है। इकतालीस प्रश्न कह रहा है अनार का पर्यायवाची बताइए। शुकोदन होगा, दाड़िम होगा, राम बीज होगा या ये सभी। तो बताना है आपको ऑप्शन वन टू थ्री फोर में से अनार का पर्यायवाची क्या होता है। बात करते हैं चलिए आंसर की, तो आपका ऑप्शन दूसरा वाला दाड़िम जो है वो बिल्कुल सही हो जाएगा। ये आपका अनार का पर्यायवाची होता है। 42 प्रश्न कह रहा है कि ग्रहण का विलोम बताइए। अनुकरण होगा, त्याज्य होगा, आग्रह होगा, स्वीकार्य होगा। अलग-अलग चार ऑप्शन है। ग्रहण जो है इसका विलोम शब्द आपको बताना है।
ग्रहण करना मतलब ग्रहण और जस्ट इसका अपोजिट बताना है। बात करते हैं आंसर की कौन सा सही होगा, तो त्याज्य जो है वो सही हो जाएगा। किसी चीज को ग्रहण करना और इसका जस्ट अपोजिट क्या होगा, त्यागना। तो दूसरा आपका ऑप्शन सही हो जाएगा। 43 प्रश्न कह रहा है घटक का विलोम शब्द क्या होगा? अनेकत्व होगा, एकत्व होगा, समुदाय होगा या समूह होगा। बताना है आपको इन चारों ऑप्शन में से घटक का विलोम क्या होगा। तो बात करते हैं चलिए फिर आंसर की ऑप्शन 1 2 3 4 में से कौन सा जो है वो सही हो जाएगा। तो बिल्कुल आपका ऑप्शन तीसरा वाला समुदाय जो है वो बिल्कुल सही हो जाएगा। ये आपका घटक का पर्यायवाची होता है, पर्यायवाची नहीं आपका विलोम अपोजिट जो है वो होता है, विलोम शब्द पूछा गया था। अगला प्रश्न आपका 44 है, चिरंतन का विलोम शब्द क्या है? शाश्वत है, नश्वर है, निरंतर है, नैसर्गिक है। इस प्रकार से चार ऑप्शन है, बताना है आपको कौन सा सही होगा चिरंतन का विलोम शब्द। तो ऑप्शन 1 2 3 4 में से बात करते हैं आंसर की कौन सा सही होगा। तो बिल्कुल आपका ऑप्शन नंबर दूसरा नश्वर जो है वो बिल्कुल सही हो जाएगा, चिरंतन का विलोम शब्द। 45 प्रश्न कह रहा है आदि से अंत तक के लिए शब्द क्या हम जो है वो यूज करते हैं? अद्योपांत, आदि, दिगंत या अंतिम। चार ऑप्शन है, बताना है आपको आदि से अंत तक के लिए कौन सा शब्द होगा। बात करते हैं आंसर की ऑप्शन 1 2 3 4 में से, तो आपका ऑप्शन 1 2 3 4 में से आद्योपांत जो है वो बिल्कुल सही हो जाएगा। आदि से अंत तक के लिए आपका ये यूज शब्द होता है आद्योपांत। और इसी से ही थोड़ा मिलता जुलता एक और होता है थोड़ी देर में नष्ट होने वाला, उसके लिए हम क्षण भंगुर जो है वो यूज करते हैं। 46 प्रश्न कह रहा है कि जिसकी कोई इच्छा या स्पृहा ना हो उसे हम क्या कहते हैं? निर्लिप्त कहते हैं, निराश कहते हैं, निष्प्रह कहते हैं, निर्बाध कहते हैं। चार ऑप्शन है, बताना है आपको कि जिसकी कोई इच्छा ना हो उसे क्या कहते हैं। तो ऑप्शन 1 2 3 4 में से कौन सा सही होगा, जिसकी कोई इच्छा ना हो उसे क्या कहते हैं? आंसर की बात करते हैं तो तीसरा वाला आपका ऑप्शन निष्प्रह जो है वो बिल्कुल सही हो जाएगा। तो जिसकी कोई इच्छा ना हो उसे हम निष्प्रह के नाम से जानते हैं। 47 प्रश्न है, सौभाग्य का तद्भव शब्द क्या होगा? सुभाग होगा, सुहाग होगा, भाग्यवान होगा या सुभागा होगा? अच्छा प्रश्न है, चार ऑप्शन है, बताना है आपको कौन सा सही होगा। सौभाग्य का आपको तद्भव शब्द बताना है। बात करते हैं आंसर की ऑप्शन 1 2 3 4 में से, तो बिल्कुल आपका ऑप्शन यहाँ पर दूसरा वाला सुहाग जो है वो बिल्कुल सही हो जाएगा। तो आपका सौभाग्य का तद्भव शब्द क्या होगा? सुहाग जो है वो होगा। 48 प्रश्न कह रहा है उन्मेष शब्द में किस उपसर्ग का प्रयोग हुआ है? उप, उद, अपि या अभि। चार ऑप्शन है, बताना है आपको इनमें से कौन सा सही होगा।
उन्मेष शब्द में किस उपसर्ग का यूज हुआ है? बात करते हैं आंसर की, तो आपका ऑप्शन नंबर दूसरा उद उपसर्ग जो है वो सही हो जाएगा। तो ध्यान रखिएगा आपका उद उपसर्ग यहाँ पर जो है वो होगा। 49 प्रश्न आपका कह रहा है कि उज्जवल में उपसर्ग आपको बताना है। उत उपसर्ग होगा, उप उपसर्ग होगा, अति उपसर्ग होगा या अप उपसर्ग होगा। इस प्रकार से चार ऑप्शन है, बताना है आपको कौन सा सही होगा। बात कर लेते हैं चलिए आंसर की ऑप्शन 1 2 3 4 में से, तो बिल्कुल आपका पहला ऑप्शन उत उपसर्ग बिल्कुल सही हो जाएगा। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार उज्जवल में उपसर्ग पूछा जाता है, तो इसको एकदम रट के रखिएगा। और उज्जवल कई बार आपका शुद्ध वर्तनी में भी लिख के आ जाता है, क्योंकि यहाँ पर आधी जा दो बार लगती है तो कई लोग कंफ्यूज होते हैं, इसलिए इसको ये भी ध्यान रखिएगा लिखा कैसे जाता है ये भी। अगला प्रश्न 50 कह रहा है कि गागर में सागर भरना जो है इसका अर्थ क्या है? अधिक में थोड़ा कहना, थोड़े शब्द जो है उनमें बहुत कुछ कहना, गागर में से मटका भरना, साधनों का सदुपयोग करना। बताना है आपको कौन सा सही होगा। तो बात करते हैं चलिए आंसर की ऑप्शन 1 2 3 4 में से गागर में सागर भरने का अर्थ जो है वो क्या होगा। तो बात करते हैं आंसर की, तो दूसरा वाला आपका ऑप्शन थोड़े शब्दों में बहुत कुछ कहना, ये आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। थोड़े शब्दों या वाक्य में अधिक बात कहना अथवा ऐसी वाक्य योजना जो बहुत गहरे भाव से युक्त हो, वो आपका होता है गागर में सागर भरना। 51 प्रश्न कह रहा है घी के दीपक जलाना मुहावरे का अर्थ क्या है? दिवाली मनाना, विकास होना, खुशियां मनाना या उत्सव प्रिय होना। इस प्रकार से चार ऑप्शन है, बताना है आपको कौन सा जो है वो सही होगा। बात कर लेते हैं आंसर की, तो आपका ऑप्शन यहाँ पर तीसरा वाला खुशियां मनाना जो है वो बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला प्रश्न कह रहा है शुद्ध वर्तनी से संबंधित अनुग्रहित बहुत पूछा जाता है, बताना है आपको इस चारों ऑप्शन में से कौन सा वाला सही है। 1 2 3 4 चार ऑप्शन है, बताना है आपको कि अनुग्रहित यहाँ पर कौन सा वाला जो है वो सही लिखा हुआ है। बात कर लेते हैं आंसर की, मैं अनुग्रहित बोल ही रहा हूँ, उससे ही आपको स्पष्ट समझ में आ रहा है कि यहाँ पर आपका तो आपका दूसरा वाला ऑप्शन अनुग्रहित जो है वो सही हो जाएगा। पहले और दूसरे ऑप्शन इन दोनों में ही कंफ्यूजन होती है, ये वाला अनुग्रहित और दूसरा वाला, तो दूसरा वाला यहाँ पर सही होगा। दोनों ही आपके देखिए सुनने में, यानी कि अगर आप बोल के देखें, उनका उच्चारण करके देखें तो एक जैसा ही लगता है, पर दूसरा वाला आपका सही होगा। 53 प्रश्न कह रहा है कि इनमें से भी आपको शुद्ध वर्तनी सही वर्तनी बताना है और चार प्रकार से यहाँ पर लिखा हुआ है। अभ्यर्थना बताना है आपको कौन सा वाला सही है।
तो बात करते हैं आंसर की ऑप्शन वन टू थ्री फोर में से। तो बिल्कुल आपका पहला वाला ऑप्शन अभ्यर्थना, ये वाला जो है वो बिल्कुल सही हो जाएगा। अभ्यर्थना इस प्रकार से लिखा जाएगा। 54 प्रश्न कह रहा है, जुगुप्सा किस रस का स्थायी भाव है? अद्भुत, करुण, विभत्स या वीर? चार ऑप्शन है, बताना है आपको कौन सा जो है वो सही होगा। बात कर लेते हैं आंसर की, तो बिल्कुल आपका ऑप्शन तीसरा वाला यानी कि विभत्स जो है वो सही होगा। अगला प्रश्न देखते हैं हमारा 55, मूक होई वाचाल पगो चढ़ई गिरिवर गहन, जासु कृपा सो दयाल द्रवहु सकल कलिमल तहन। उपरोक्त पद जो है आपको बताना है, सोरठा, बरवै, मालिनी या रोला, इनमें से कौन सा होगा? चार ऑप्शन में छाटना है आपको कौन सा सही होगा। तो बात कर लेते हैं आंसर की। अच्छा, ये किस किन की रचना की पंक्तियां हैं, तो आप क्या कहेंगे? गोस्वामी जो तुलसीदास जी हैं उनका जो मूल शीर्षक है रामचरितमानस, उसके अंतर्गत जो बालकांड है उसके यहाँ पर ये पंक्तियां लिखी हुई हैं कि मूक होई वाचाल पगु चढ़ही गिरिवर गहन, यानी कि जिनकी कृपा से गूंगा बहुत सुंदर बोलने वाला हो जाता है और लंगड़ा लूला जो है वो दुर्गम पहाड़ पर चढ़ जाता है ना, लिखा है ना पगु चढ़ही गिरिवर गहन। आगे लिखा है जासु कृपा सो दयाल द्रवहु सकल कलिमल दहन, यानी कि जो कलयुग है कि वे कलयुग के सब पापों को जला डालने वाले जो दयालु भगवान है वो मुझ पर द्रवित हों, यानी कि दया करें। ये आपकी यहाँ पर पंक्तियां लिखी हुई हैं। आंसर की बात करते हैं कौन सा यहाँ पर सही होगा, तो पहला वाला आपका ऑप्शन सोरठा जो है वो बिल्कुल सही हो जाएगा। तो केवल सोरठा यहाँ पर नहीं है, यहाँ पर आप कहेंगे शैली यहाँ की सोरठा, चौपाई और दोहा तीनों है, पर ऑप्शन के अकॉर्डिंग आपको जाना होता है तो इसलिए आप सोरठा के साथ जाएंगे। अगला प्रश्न देखते हैं 56। 56 प्रश्न कह रहा है, श्री गुरु चरण सरोज रज निजमन मुकुर सुधारी, बरनहु रघुवर विमल जस जो दायक फल चारी। उपरोक्त जो पद है वो आपको बताना है, दोहा, सोरठा, चौपाई या बरवै में से कौन सा यहाँ पर ऑप्शन सही होगा। तो काफी बार आपने ये सुना भी होगा, बोला भी होगा। बात कर लेते हैं फिर आंसर की, तो दोहा आपका बिल्कुल जो है वो सही हो जाएगा। ये आपका दोहा है। ये ऐसे नहीं आप कहेंगे कि ये दोहा यहाँ पर आप बोल रहे हैं दोहा है, यहाँ पर मात्राएं लिखी जाती हैं उसका आधार पर ही आप इसे पहचानते हैं। 57 प्रश्न कह रहा है निम्नलिखित पद में कौन सा अलंकार है? यह मुख है नीले अंबर में, या यह चंद्र विमल है, अंधेरे में दीपक या दीप जला, या सर में खिला कमल है। उपमा, रूपक, उल्लेख या संदेह है। चार ऑप्शन में से छांटना है आपको कौन सा जो है वो सही होगा।
तो ऑप्शन वन टू थ्री फोर में से कौन सा जो है वो सही होगा? बात कर लेते हैं चलिए आंसर की। तो आपका ऑप्शन यहाँ पर चौथा वाला यानी कि संदेह जो है वो बिल्कुल सही हो जाएगा। तो कौन सा अलंकार है, आप क्या कहेंगे? संदेह अलंकार यहाँ पर होगा। अगला प्रश्न 58 कह रहा है शरणागत में कौन सा जो है वो समास है? चार ऑप्शन भी दे रखे हैं, कर्मधारय समास, तत्पुरुष समास, बहुव्रीहि समास, द्विगु समास। बताना है आपको कौन सा सही होगा। बात कर लेते हैं चलिए आंसर की। आपका ऑप्शन वन टू थ्री फोर में तो आपका बिल्कुल दूसरा वाला ऑप्शन कौन सा वाला, तत्पुरुष समास वाला बिल्कुल जो है वो सही हो जाएगा। शरणागत में तत्पुरुष समास जो है आपका होगा। 59 प्रश्न वाला हम आपसे पूछेंगे, 60 प्रश्न देख लेते हैं। और वीडियो अभी तक आपने लाइक ना किया हो, इतने अच्छे अच्छे प्रश्न हम आपको करा रहे हैं, इतनी अच्छी अच्छी इंफॉर्मेशन आपको प्रोवाइड करा रहे हैं, तो एक लाइक तो आप सभी का बनता ही है। चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके भी अवश्य जुड़ जाइएगा। टेलीग्राम चैनल से नहीं जुड़े हो तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी लिंक मिल जाएगी। टेलीग्राम पर Balaji Study Adda सर्च करके भी जुड़ सकते हैं। फेसबुक पर भी मेरी आईडी है Balaji Study Adda नाम से, वहाँ पर भी आप जुड़ सकते हैं। 60 नंबर प्रश्न कह रहा है कि गंगा से उत्पन्न होने वाले को क्या कहते हैं? गांगेय कहते हैं, गंगू कहते हैं, गंगपुत्र कहते हैं या गंगीय कहते हैं। चार ऑप्शन में छांटना है आपको कौन सा जो है वो सही होगा। बात करते हैं आंसर की, तो पहला वाला आपका ऑप्शन गांगेय जो है वो बिल्कुल सही हो जाएगा। तो गांगेय कहते हैं गंगा से उत्पन्न होने वाले को। अब देख लेते हैं वो प्रश्न, जैसे कि सभी वीडियो में हम आपसे एक न एक प्रश्न पूछते हैं, तो 59 नंबर वाला प्रश्न हम आपसे पूछ रहे हैं कि मरणासन्न शब्द में जो है वो कौन सा समास जो है वो होगा? कर्मधारय होगा, तत्पुरुष होगा, बहुव्रीहि होगा या द्वंद्व होगा? ऑप्शन 1 2 3 4 में से कौन सा सही होगा? अपना उत्तर वीडियो के मेन कमेंट में टाइप करके अवश्य जो है वो बताइएगा। आप चाहें तो ऑप्शन भी बता सकते हैं कि 59 का ये होगा, या आप पूरा ऑप्शन भी टाइप कर सकते हैं कि मरणासन्न में ये समास होगा, यानी जो भी आंसर यहाँ पर होगा। तो इसी के साथ हमारे आज के सभी प्रश्न समाप्त होते हैं। कैसे क्या आपके टोटल प्रश्न सही रहे वीडियो के मेन कमेंट में अवश्य बताइएगा। आज वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक अवश्य कीजिएगा, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मिलते हैं फिर अगले वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए नमस्कार। Thank you for watching.